कृषि खजाना यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। कृषि की जानकारी कृषि वैज्ञानिक से कृषि खजाना ब्लॉग और यूट्यूब चैनल में। कृषि खजाना करते हैं सिर्फ काम की वैज्ञानिक चर्चा, रखते हैं आपके समय और डाटा का ख्याल। सब्सक्राइब करें और देखते रहें।
हाय ऑडियंस, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Acalypha hispida के बारे में, जो खूबसूरत फूल देने वाली Acalypha की प्रजाति है। वैसे Acalypha को जो हम ग्रो करते हैं उसकी पत्तियों की खूबसूरती या Foliage beauty के लिए, लेकिन Acalypha की hispida जो प्रजाति है उसमें जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही खूबसूरत और आकर्षक फूल भी आते हैं और इसे गमले में भी आसानी से उगाया जा सकता है। इसको उगाने के लिए गमले में जो मिक्सचर मिट्टी आप भरेंगे उसमें पर्याप्त मात्रा में कार्बनिक पदार्थ होना चाहिए, जैसे गोबर की सड़ी खाद या कंपोस्ट की खाद। और इसका प्रवर्धन जो करते हैं बहुत ही आसान होता है। इसको हम कटिंग द्वारा प्रवर्धन कर सकते हैं। कटिंग फरवरी से लेकर जुलाई के महीने तक सफलतापूर्वक बनाकर लगाई जा सकती है। आप कटिंग को सीधे गमले में लगा सकते हैं या कटिंग को कलम को क्यारी में या पॉलीथीन की बैग में उगा करके बाद में उसको गमले में ट्रांसप्लांटिंग कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं ये पौधा ये ये कटिंग से हमने उगाया है और कटिंग के बाद इसमें से जो साइड में दो शाखाएं थी उसको ग्रो करने दिया गया और उसमें से ये फूल निकले हुए हैं। ये रिकॉर्डिंग मैंने अगस्त सितंबर के महीने में किया है, जो ये खूबसूरत फूल आपको दिखाई पड़ रहे रहे हैं। इस प्रकार से इसमें से Acalypha hispida की प्रजाति को आप कलम द्वारा गमले में उगा सकते हैं। ये खूबसूरत फूल देता है और इससे जो फूल प्राप्त होते हैं लगभग दो महीने तक हम इससे फूल प्राप्त कर सकते हैं और उसको हम उसका आनंद उठा सकते हैं। आशा ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। धन्यवाद।